Welcome to super thirty classes boys. तो आप सभी लोग हमारे साथ स्पीड में हम सुपर थर्टी क्वेश्चन को करेंगे, क्योंकि आपका एग्ज़ाम बहुत क्लोज आ गया है तो जल्दी जल्दी से हम क्वेश्चन को क्लियर करते हैं। आपका क्वेश्चन पहला आपके सामने रहा, निम्न में से किसका प्रशासन एक ऐसा मॉडल बना जिसका अनुसरण अकबर ने किया था दोस्तों, जब उसने मुगल साम्राज्य को संगठित किया? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा Sher Shah Suri is the right answer. Next question की ओर चलते हैं। निम्न में से कौन सा सफ़ेद चींटी मतलब वाइट एंट का दूसरा नाम है दोस्तों? तो वाइट एंट का दूसरा नाम है यहाँ पर ऑप्शन आपका ए दीमक, termite is the right answer. Next, निम्न में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है दोस्तों? तो यहाँ पर ग्रीन हाउस कौन कौन सी होनी चाहिए जी आपको याद रखना है फ्रेंड्स। तो पहली जलवाष्प अपनी है, दूसरी आपकी सतह के पाई जाने वाली ओजोन परत है ना, तीसरा है अपना नाइट्रस ऑक्साइड। लेकिन ऑप्शन से क्वेश्चन में पूछा गया है फ्रेंड्स कौन सी ग्रीन हाउस नहीं है, तो हीलियम आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका उड़ीसा राज्य, आपका सी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा Orissa. Orissa will be right answer. Next, the quest for equality in development, the quest for equality in development पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मनमोहन सिंह, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। अक्टूबर 2020 में कहे, चाहे आपसे अभी वर्तमान में बोल दे कि अक्टूबर 2022 में दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग जो हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रा में बनी है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। इसका नाम है अटल टनल। दोस्तों क्या नाम है? अटल टनल आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। तो सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग का जो उद्घाटन हुआ है वो हिमाचल प्रदेश रोहतांग दर्रा में अटल सुरंग में हुआ है, आपको क्लियर करा दिया है। नेक्स्ट प्रश्न, 20 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर तक किस वर्तमान भारतीय राज्य को नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नाम से जाना जाता था? तो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों अरुणाचल प्रदेश आपका सही उत्तर होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने रहा, एक निश्चित समय अवधि के दौरान अर्जित या अनार्जित मौद्रिक या अन्य प्रकार के लाभों की मात्रा को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों इसे हम आय के नाम से जानते हैं। Option D will be right answer. Next question, पुष्यभूति जिन्होंने थानेश्वर से शासन किया था, ठीक है दोस्तों, और डैश राजवंश के संस्थापक थे। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा वर्धन। वर्धन आपका सही उत्तर होगा। यहाँ पर वर्धन राजवंश के संस्थापक पुष्यभूति थे, जिन्होंने थानेश्वर से शासन किया था। यहाँ से दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रश्न बनते हैं अलग अलग तरह से, इसी क्वेश्चन से आपको घुमा घुमा के पूछता है, तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे से याद रखना और आएगा भी, इस बात का भी भरोसा रखें आप। अगला प्रश्न आपके सामने, किस वर्ष अटल बिहारी वाजपेयी ने शांति घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए लाहौर की बस यात्रा की थी? तो दोस्तों आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ निन्यानवे will be right answer. ठीक है, उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल युद्ध हुआ था। आगे बढ़ते हैं, धनपत राय श्रीवास्तव किस नाम से मशहूर हैं? तो धनपत राय श्रीवास्तव प्रेमचंद के नाम से मशहूर हैं, आपको पता ही है, बहुत बढ़िया लेखक हैं। एक व्यक्ति का वैदिक दृष्टिकोण और समाज से उनका संबंध जीवन के चार उद्देश्यों से निर्धारित होता है। निम्नलिखित में से कौन सा इन उद्देश्यों में से एक नहीं है? तो दोस्तों इसमें से जो नहीं है वो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, सिद्धि। सिद्धि नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने वैशेषिक दर्शन का मूल पाठ लिखा है? तो दोस्तों वैशेषिक दर्शन का मूल पाठ जिन्होंने लिखा है वो ऑप्शन आपका बी सही उत्तर हो जाएगा, महर्षि कणाद। महर्षि कणाद आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। भूपर्पटी, भूपर्पटी मतलब क्रस्ट का लगभग अंठानवे प्रतिशत आठ तत्वों से मिलकर बना है। उन आठ में से कौन सा तत्व नहीं है? तो दोस्तों आपका उत्तर हो जाएगा कार्बन। कार्बन नहीं है, लेकिन सिलिकॉन आपको मिल जाएगा, कैल्शियम भी मिल जाएगा, ऑक्सीजन भी मिल जाएगा। तो आपको ये चीज़ क्लियर हो चुकी है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया था? तो दोस्तों इसका उत्तर सही हो जाएगा ऑप्शन आपका ए। ऑप्शन ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन ए। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बल की दिशा में विस्थापन के साथ बल के गुणनफल द्वारा निरूपित किया गया कार्य होता है। तो दोस्तों इसका उत्तर क्या होगा? कार्य। कार्य बराबर क्या होता है? बल गुणा विस्थापन। तो कार्य बराबर दोस्तों क्या होता है? बल गुणा विस्थापन। तो आपसे कार्य की परिभाषा दे रखी है और पूछ भी ली है। निम्नलिखित में से कौन से तत्व के लवण सबसे अधिक घुलनशील होते हैं? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा घुलनशील जो होते हैं वो सोडियम के होते हैं, ध्यान रखना। सोडियम सबसे अधिक घुलनशील होता है ऑप्शन के हिसाब से।
इंडियन एसोसिएशन की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? तो इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 में हुई थी। क्लियर? अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। निम्न में से किस प्रसिद्ध रसोई सामग्री को शर्करा भोजी कवक कहा जाता है? शर्करा भोजी कवक जो है वो दोस्तों ईस्ट का उपयोग होता है, जो कि ब्रेड वगैरह होता है ना, उसमें ईस्ट का यूज़ किया जाता है, टॉस ब्रेड में ईस्ट का यूज़ होता है। क्लियर? अगला क्वेश्चन, किस मुगल शहजादे ने सोलह सौ सत्तावन में, सोलह सत्तावन में किस मुगल जादे ने उपनिषदों का फारसी अनुवाद किया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दारा शिकोह। दारा शिकोह आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला, सिम्बेक्स जो अभ्यास है वो दोस्तों भारत और सिंगापुर के बीच में होता है। सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास जो है दोस्तों रक्षा बलों के बीच में किन दो, भारत और सिंगापुर, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। गिरी नदी किस नदी की सहायक नदी है दोस्तों? गिरी नदी जो है यमुना नदी की सहायक नदी है। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शहर पिछोला झील के तट पर अवस्थित है? तो दोस्तों पिछोला झील जो है, पिछोला झील उदयपुर शहर के किनारे अवस्थित है। मतलब पिछोला झील के किनारे उदयपुर शहर है। उदयपुर शहर को व्हाइट सिटी के नाम से जानते हैं, आपको याद रखना है। व्हाइट सिटी के नाम से किसे जाना जाता है? उदयपुर शहर को। उदयपुर कहाँ पर है? राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की क्षमादान शक्ति से संबंधित है? तो भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 161 है राज्यपाल की क्षमादान शक्ति से संबंधित है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा ज्वार का एक मुख्य कारण है? जो टाइड आते हैं समुद्रों में, क्या रीजन है, क्यों आते हैं? तो दोस्तों सूर्य और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण खिंचाव के कारण ज्वार मतलब टाइड का फॉर्मेशन होता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। उत्पादन के कारकों की खरीद के लिए दूसरों को, यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, ध्यान से फिर से सुनेंगे दोस्तों। उत्पादन के कारकों की खरीद के लिए दूसरों को किए गए भुगतान को डैश के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों स्पष्ट लागत के रूप में जाना जाता है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार राज्यसभा में धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता है? तो ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा? डी। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। Option D will be right answer. Option D अनुच्छेद 109 के तहत राज्यसभा में धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता है। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के प्रथम महासचिव निम्न में से कौन थे? तो अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के प्रथम महासचिव एन जी रंगा थे दोस्तों। कौन थे दोस्तों? एन जी रंगा आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, एन जी रंगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी ने 1875 में वंदे मातरम गीत की रचना की थी? तो दोस्तों आपको अच्छे से पता है वंदे मातरम किसने लिखा है? Bankim Chandra Chatterjee. Bankim Chandra Chatterjee will be right answer. अगला क्वेश्चन और आज की class का अंतिम क्वेश्चन, मार्गम कली डैश राज्य की एक अनुष्ठानिक लोक कला है। तो मार्ग मार्गम कली दोस्तों जो है, मार्गम कली जो है केरल राज्य की अनुष्ठानिक लोक कला है। तो Margam Kali Kerala is the right answer. I hope आपको हमारी वीडियो क्लियर से समझ में आ गई होगी। तो चैनल को आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। तो दोस्तों ऐसी वीडियो को जो देखने के लिए हमारे चैनल जुड़े लाएँ। Thank you for watching, wish you all the best everybody.